श्री सदगुरु महाराज की जय। पूज्यपाद महर्षि संतसेवी परमहंस जी महाराज का प्रवचन अंतर का पट खोल, इस प्रवचन का दूसरा भाग। कबीर साहब कहते हैं, जब तप संयम साधना सब सुमिरन के माही, कबीर जाने भक्त जन सुमिरन सम कछु नाही। सुमिरन के अंदर ही जप तप संयम और सारी साधनाएं आ जाती हैं। लोग विविध प्रकार से जप करते हैं, जैसे वाचिक, उपांशु, श्वास और मानस। ये जप के चार प्रकार हैं। इन चार प्रकार के अतिरिक्त पांचवें प्रकार का भी जप होता है, जिसको अजपा जप कहते हैं। ये क्रमशः एक से एक विशेष हैं। वाचिक जप से उपांशु जप विशेष हैं, उपांशु जप से श्वास जप विशेष है और श्वास जप से मानस जप विशेष है। मानस जप सब जपों में श्रेष्ठ है। कुछ लोग श्वास जप को ही अजपा जप कहते हैं, किंतु संतों को यह मान्य नहीं है। वे आंतरिक अनहद नाद को अजपा जप कहते हैं, जैसा कि परमहंस लक्ष्मीपति जी महाराज के वचन से स्पष्ट हो जाता है। अनहद अपने साथ है, अजपा ताको नाम, अमल करो अपनाई के, अमर नाम घर ठाम। और संत कबीर साहब कहते हैं, जाप अजपा हो सहज धुन परख, गुरुगम धारिये, होत धुनी रसना बिना, कर माल बिनु निर्वारिये। अजपा सुमिरन घट विषे, दिन्हा सिरजनहार, ताही सु मन लग रहा, कहे कबीर विचार। जाप मरे अजपा मरे, अनहद हु मरी जाए, सुरत समानी शब्द में, ताको काल न खाए। तप तीन प्रकार के होते हैं, कायिक तप, वाचिक तप और मानसिक तप। इस संदर्भ में भगवान श्री कृष्ण ने श्रीमद् भागवत गीता के सत्रहवें अध्याय में इस प्रकार कहा है, देव दीज गुरु प्राज्ञ पूजनं शौच मार्जवम ब्रह्मचर्यम हिंसा च शरीरं तप उच्यते। अर्थात देवता, ब्राह्मण, गुरु और ज्ञानी जनों का पूजन, पवित्रता, सरलता, ब्रह्मचर्य और अहिंसा, यह शरीर संबंधी तप कहा जाता है। अनुद्वेग करंग वाक्यं सत्यं प्रियहितं च यत् स्वाध्याय भयशरणं चैव वाट् मयंग तप उच्यते। अर्थात सत्य प्रिय, हितकारी और उद्वेग पैदा नहीं करने वाली वाणी बोलना और स्वाध्याय का अभ्यास करना, यह वाणी का तप कहा जाता है। मनः प्रसादः सौम्य तत्त्वं मौन मात विनिग्रह भाव संशोधि रीत्ये तपो मान समुच्यते। अर्थात मन की प्रसन्नता, शांत भाव, भगवत चिंतन करने का स्वभाव, मन का निग्रह और अंतःकरण के भावों को भली भांति पवित्रता, इस प्रकार यह मन संबंधी तप कहा जाता है। श्रद्धया पर्या तप्तं तप तपस्त स्त्रीविधं नड़े अफलाकांक्षी भिर्युक्त सात्विकं परि परिचक्षते परिचक्षते। अर्थात फल को न चाहने वाले योगी पुरुषों द्वारा परम श्रद्धा से किए हुए उस पूर्वोक्त तीन प्रकार के तप को सात्विक तप कहते हैं। सत्कार मान पूजार्थ तपो दंभेन चैव यत् क्रियते तदि तदि प्रोक्तं राजसं चलम ध्रुवम। अर्थात जो तप सत्कार, मान और पूजा के लिए तथा अन्य किसी स्वार्थ के लिए भी स्वभाव से या पाखंड से किया जाता है, वह अनिश्चित एवं क्षणिक फल वाला तप यहाँ राजस कहा गया है। मूढ़ ग्राहेनात्मानो यत पीड्यता क्रियते तपः परयोत साधनार्थ वा तताम समुदाहृतम। अर्थात जो तप मूढ़ता पूर्वक हठ से मन, वाणी और शरीर की पीड़ा के सहित अथवा दूसरे का अनिष्ट करने के लिए किया जाता है, वह तप तामस कहा गया है। संयम में इंद्रियों का संयमन और मन का संयमन, ये सारी बातें सुमिरन के अंदर हो जाती हैं। इंद्रियों का संयम दृष्टि योग क्रिया से और मन का संयम नादानुसंधान की क्रिया से होता है। पुनः संत कबीर साहब कहते हैं, सुमिरन सुरत लगाई कर मुख ते कछु न बोल, बाहर के पट दे कर अंतर के पट खोल। जहाँ संत कबीर साहब के वचन में हम पाते हैं, बाहर के पट दे कर अंतर के पट खोल, वहाँ हम अपने परम पूज्य गुरुदेव की वाणी में पाते हैं, बाहर के पट बंद करो हो, अंतर पट खोलो भाई। उभय संतों की वाणियों में कितना साम्य है, विलक्षण एक है।
ये बाहर के पट क्या हैं जिनको बंद करना है? संत कबीर साहब कहते हैं- आंख कान मुख बंद कराओ, अनहद झींगा शब्द सुनाओ, दोनों तिल एक तार मिलाओ, तब देखो गुलजारा है। इसी से मिलती जुलती बात हम गुरु नानक देव जी महाराज की वाणी में पाते हैं। तीन बंद लगाए कर सुन अनहद टंकोर, नानक शून्य समाधि में नहीं साँझ नहीं भोर। संत कबीर साहब और गुरु नानक देव जी की वाणी से हमारे पूज्य गुरुदेव की वाणी में कितना सामंजस्य है, देखिए। तीनों बंद लगाई, देखी सुनी धरी ध्वनि धारा, चली शब्द में खींचत बजत जो विविध प्रकारा। झिंगुर का झनकार भंवर गुंजार हो, अरे हारे में ही घंट शंख सहनाई आदि ध्वनि धार हो। तारा सह ध्वनि धार टेम दीपक बरे, खुले अजब आकाश अजब चांदनी भरे। पूर अचरज अचरजी चंद सहित ध्वनि कश लगे, अरे हारे में ही जाने सोई धीर वीर साधन पगे। साधन में पग जाई अति ही गंभीर हो, या तन सुधि नहीं रहे धीर वर वीर सो। साँझ भोर दिन रैन कछु जाने नहीं, अरे हारे में ही बाहर जड़वत रहे माही चेतन सही। यदि जिज्ञासा हो कि संतों ने बाहर के पटों को बंद कर अंतर के पटों को खोलने की आज्ञा दी है, बाहरी पट के तो वर्णन हो चुके, बातें समझ में आ गईं, किंतु अंतर के पट कौन से हैं, उन पटों का अनावरण किस प्रकार किया जाता है तथा उनके खुलने से क्या लाभ होता है, तो इसका उत्तर हमारे परम पूज्य गुरुदेव की वाणी में सुनिए। घटतम प्रकाश व शब्द पट त्रय जीव पर हैं छा रहे, कर दृष्टि अरुध्वनि योग साधन ये हटाना चाहिए। इनके हटे माया हटेगी, प्रभु से होगी एकता, फिर द्वैतता नहीं कुछ रहेगी, असमनन दृढ़ चाहिए। अर्थात अपने अंदर अंधकार, प्रकाश और शब्द ये त्रय पट हैं। दृष्टि योग और नादानुसंधान द्वारा ये पट खुलते हैं। इन पर्दों के खुलने से माइक सभी आवरण हट जाते हैं, प्रभु की प्राप्ति हो जाती है। इतना ही नहीं, द्वैत भाव मिटकर अद्वैतावस्था हो जाती है। साधो सुमिरन भजन करो, मन मह दुविधा आनहु नाही, सहज ही ध्यान धरो। धीरज धरि संशय नहीं राखो, नाम भरोसे रहो। जगजीवन सतगुरु को भेंटो, भवजल पार तरो। संत जगजीवन साहब कहते हैं- हे साधो, हे साधक, सुमिरन और भजन करो, मन में दुविधा नहीं लाओ और सहज में ही ध्यान करो। यहाँ पर तीन बातें बताई गई हैं, सुमिरन, भजन और ध्यान। पहली बात है सुमिरन यानी जप, हम मानस जप करें। दूसरी बात है ध्यान यानी स्थूल ध्यान और सूक्ष्म ध्यान, अर्थात मानस ध्यान और दृष्टि योग। यहाँ दोनों प्रकार के ध्यान के लिए संकेत हैं। तीसरी बात है भजन यानी नाम भजन, अर्थात अंतर्नाद की उपासना। नाम भजन अर्थात नादानुसंधान। संत कबीर साहब के वचन में आप लोगों ने सुना, नाम सुमिर ले यानी नाम का सुमिरन करो। नाम कहते हैं शब्द को, और जिस शब्द के द्वारा किसी व्यक्ति या वस्तु की पहचान होती है वह उसका नाम कहलाता है। जिस शब्द के द्वारा प्रभु की पहचान हो वह प्रभु का नाम कहलाता है। उस नाम को भी हम दो भागों में विभक्त कर सकते हैं, जिनको हम वर्णात्मक और ध्वन्यात्मक कह सकते हैं। गुरु नानक देव जी इसी ओर इंगित करते हैं, हरि जपी नाम ध्याए तो जम डरपय दुख भाग। वर्णात्मक नाम का जप होता है और ध्वन्यात्मक नाम का ध्यान होता है। जो दोनों तरह के नामों का भजन करते हैं तो गुरु नानक देव जी कहते हैं उनसे यम डरता है और दुख भाग जाता है। नाम नामी से मिलाता है, शगुन नाम से शगुन भगवान के दर्शन होते हैं, उनकी पहचान होती है। निर्गुण नाम से निर्गुण परमात्मा की पहचान होती है। संत कबीर साहब की वाणी आप लोगों ने सुनी, सुकिरत करि ले नाम सुमिर ले, को जाने कल की, जगत में खबर नहीं पल की। इस वचन में उन्होंने नरतन को नाशवान बताते हुए नाम भजन करने के लिए कहा है। वस्तुतः मनुष्य शरीर जितना ही सुंदर है उतना ही वह क्षणभंगुर भी है। ठिकाना नहीं यह शरीर कब छूट जाएगा। संत कबीर साहब चेतावनी देते हैं, खबर नहीं पल की। हम पल गिराते हैं, उतनी देर भी हमारे जीवित रहने की आशा नहीं की जा सकती। हमारे गुरुदेव कहते हैं, छन छन पल पल समय सिरावै, नर तन दुर्लभ फिर नहीं पावे। समय छन छन पल पल बीत रहा है, काल के गाल में हमारा जीवन चला जा रहा है, आयु समाप्त होते चली जा रही है, ठिकाना नहीं कब जीवन लीला समाप्त हो जाए। पौ पलक की गम नहीं करे काल की साज, काल अचानक मारसी ज्यों तीतर को बाज। इस प्रवचन का तीसरा अंतिम भाग अगले प्रवचन पाठ में। पूज्यपाद महर्षि संतसेवी परमहंस जी महाराज का यह प्रवचन मास ध्यान साधना के अवसर पर डेहरी ऑन सोन में दिनांक सोलह ग्यारह उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी को हुआ था। श्री सदगुरु महाराज की जय।